नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. एक कहावत है, दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है। लेकिन अगर इस कहावत का अनुवाद सियासत में करें तो तर्जुमा बनेगा, बंगाल का जला यूपी में बहुत जोर से बिदकता है। बंगाल में तो सब मिलकर ममता बनर्जी पर टूट पड़े थे,
आदरणीय दीदी, ओ दीदी, दीदी, ओ दीदी।
लेकिन यूपी में ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा है और ना ही ऐसी भाषा कोई उछाल पाएगा। लेकिन मैं सियासतदानों की बात नहीं कर रहा, मैं तो किसानों की बात कर रहा हूं, क्योंकि किसी राजनीतिक पार्टी ने सरकार को नहीं हिलाया है, वो तो किसान हैं जो नवंबर 2020 से दिल्ली की सीमाओं पर लगातार बैठकर सरकार का खूंटा हिलाए हुए हैं। सात महीने हो चुके हैं और सैंतीस महीने के लिए और तैयार हैं। कुछ समझे नहीं समझे तो राकेश टिकैत की चेतावनी सुन लीजिए और उसका मतलब समझ लीजिए। आंदोलनकारी किसानों को मुकदमे में फंसाए जाने से तिलमिलाए टिकैत ने खम ठोक दिया है कि या तो किसान और जनता रहेगी और नहीं तो ये सरकार रहेगी। उत्तर प्रदेश में विधानसभा के चुनाव सिर पर हैं और किसान सड़क पर। ऐसे में टिकैत की यह चेतावनी बीजेपी के लिए खुली चुनौती बन चुकी है। ट्विटर पर ट्रेंड करने लगा, मोदी की लंका किसान का डंका। बीजेपी बौखला उठी, जो कि तय ही था। लेकिन टिकैत ने जो आगे कहा उसे सुनकर आप उनके इरादों को अच्छी तरह समझ जाएंगे कि क्यों मोदी और योगी का दिल बैठा जा रहा है टिकैत के चट्टानी इरादों के आगे। लेकिन पहले टिकैत का बयान जो त्रिशूल की तरह भक्तों की छाती में चुभ गया है। राकेश टिकैत ने कहा है कि बंगाल में बीजेपी को हम लोगों ने मिलजुल कर दवाई दी, उसको आराम मिला है, लेकिन पूरा आराम मिलने में तीन साल का समय लगेगा। तीन साल मतलब 2024। 2024 में क्या है आप जानते ही हैं, मोदी जी का इम्तिहान। लेकिन इसके पहले 2022 है योगी जी का इम्तिहान। इस पर टिकैत का कहना है कि बंगाल की जनता ने दवाई दी है, यूपी की जनता पूरा कोर्स करवाएगी। उन्होंने कहा कि यूपी चुनाव में बीजेपी का गुरूर तोड़ने के लिए सारे किसान नेता और वो खुद पूरे उत्तर प्रदेश में घूम घूम कर लोगों से बीजेपी को वोट न देने की अपील करेंगे, जैसा उन्होंने बंगाल के चुनाव में किया था। उन्होंने ट्वीट किया, चार लाख ट्रैक्टर भी यही हैं, दिल्ली के ढब को खड़े खड़े घेरे हुए, वो पच्चीस लाख किसान भी यही हैं और छब्बीस तारीख भी हर महीने आती है, ये सरकार याद रख ले।
बिल वापसी ही घर वापसी हैशटैग। आखिर टिकैत 26 तारीख की बात क्यों कर रहे हैं? दरअसल किसानों ने 24 जून से बीजेपी के खिलाफ ट्रैक्टर यात्रा की शुरुआत कर दी है। इसकी पहली यात्रा सहारनपुर मुजफ्फरनगर से शुरू हुई है। इन दो जिलों के किसान ट्रैक्टरों में भरकर 26 जून को गाजीपुर बॉर्डर पहुंचेंगे। इसी तरह बाकी के चरणों में भी दो-दो जिलों के किसान ट्रैक्टर लेकर गाजीपुर पहुंचेंगे। मतलब यूपी चुनाव तक हर महीने माहौल बनता रहेगा कि बीजेपी किसान विरोधी है। इसके साथ ही किसान सभी राज्यों में 26 जून को राज्यपाल आवास के सामने धरना देंगे और ज्ञापन सौंपेंगे कि मोदी जी को कहिए किसानों को इतना न सताएं। इसकी राजनीति को समझिए और इसके असर को भी। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के अलावा भी कई जिलों में जाटों का बहुत बड़ा असर है। इसे अगर सीटों के हिसाब से देखें तो कोई 23 जिलों की 121 सीटें बनती हैं। इन पर 2007 के चुनाव में समाजवादी पार्टी का दबदबा था तो 2012 में सपा और बसपा दोनों बराबरी पर रहे। लेकिन 2017 में बीजेपी हैरत अंगेज प्रदर्शन करते हुए बासठ से ज्यादा सीटें झटक गई। एसपी, बीएसपी, आरएलडी तीनों ताकते रह गए, लेकिन किसान आंदोलन की आंच ने सारा समीकरण बदल डाला है। बीजेपी के नेताओं को किसान गांवों में घुसने नहीं दे रहे हैं। किसी तरह चोरी चुप्पे घुस भी गए तो भारी बेइज्जत करके भगा दे रहे हैं। शादी ब्याह, मुंडन और अंतिम संस्कार जैसे अवसरों पर भी पूछ कर जाना है और संस्कार खत्म होते ही बिना इधर उधर मुड़े चुपचाप बाहर निकल जाना है। अपने घर बुलाने वालों को किसान सजा दे रहे हैं। तो ऐसी ऐतिहासिक बेइज्जती के चरम पर उत्तर प्रदेश में विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं। राकेश टिकैत किसान आंदोलन का सबसे बड़ा चेहरा बन चुके हैं और नरेश टिकैत सबसे बड़े संगठक। ऐसे में ताल ठोक कर यह कह देना कि हम तो 2022 में बीजेपी को पहले यूपी से उखाड़ेंगे और 2024 में देश की सत्ता से बीजेपी की धुकधुकी बढ़ा रहा है। महामारी के नाम पर किसानों को उखाड़ने की आशंका के सवाल पर टिकैत साफ-साफ कहते हैं कि हमारे जोम का इम्तिहान लेने की भूल न करे सरकार। तीसरी लहर भी आई तो हम यहीं डटे रहेंगे खूंटा गाड़कर, इसे वो लिख कर ले ले। सरकार को लग रहा है कि किसान आंदोलन कमजोर पड़ चुका है और इसका असर खत्म हो चुका है। इस पर टिकैत कहते हैं कि सरकार न तो किसानों को समझती है और न ही किसान आंदोलन को। वो केवल कारोबारी धन्ना सेठों को जानती है और उन्हीं के लिए काम करती है, वरना वो इस तरह के मुगालते न पालती। राकेश टिकैत ने ऐलान किया है कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव की घोषणा होने के बाद किसान आंदोलन की असली रंगत दिखाएंगे हम। उन्होंने कहा कि जैसे ही चुनाव का माहौल बनेगा वैसे ही पंचायतों का दौर शुरू होगा। हम गांव-गांव में जाएंगे और लोगों के पास जाकर अपील करेंगे कि किसी को भी वोट दे देना, लेकिन बीजेपी को वोट मत करना।
यह किसानों, नौजवानों और गरीबों के विरोधी हैं। इनकी चाबी अरबपतियों के हाथ में है। बीजेपी ऊपर ऊपर से भले किसान आंदोलन को बेअसर बता रही हो, लेकिन भीतर भीतर वो भी समझ रही है कि उनकी नाराजगी चुनाव में क्या गुल खिला सकती है। पंचायत चुनाव में वो अपना हाल देख चुकी है। अभी तक के चुनाव में समाजवादी पार्टी के सामने उसे बहुत फजीहत का सामना करना पड़ा है। इसी को बचे हुए चरणों में दुरुस्त करने के लिए प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह ने बेइज्जती के बावजूद बरेली, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर और शामली का दौरा किया, लेकिन किसानों ने उन्हें कोई भाव नहीं दिया और ये बेरुखी बीजेपी के चेहरे का रंग उड़ा रही है। वो महसूस कर रही है कि राकेश टिकैत ने मजाक में नहीं कहा था कि बंगाल में जो दवाई जनता ने की है उसका आराम यूपी चुनाव आते आते और समझ में आएगा। मतलब पहली बार बीजेपी को हिंदू मुसलमान के अलावा किसान और नौजवान पर भी सोचना पड़ेगा। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर ही लीजिए। बेल आइकॉन दबाइएगा, घंटी जैसी आकृति, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों, परिचितों, रिश्तेदारों, समूहों में व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर पर हमारे वीडियो लिंक्स को शेयर कीजिए। सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और फेसबुक को लाइक कर दीजिएगा। नमस्कार।